तो आज के हमारी इस Advanced Excel की कोर्स में हम पहली टॉपिक करने जा रहे हैं सिलेक्शन मेथड। सिलेक्शन की टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक मानी जाती है Excel के लिए, इसलिए हम पहली क्लास में आपको समझाते हैं। पहली क्लास में सिलेक्शन मेथड इसलिए समझा रहे हैं क्योंकि आप आगे चल के office में कोई भी काम करेंगे, किस कोई भी चीज़ करेंगे तो सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है। आपको पीडीएफ लगाना है तो data को सिलेक्ट करना पड़ेगा, आपको फॉर्मेटिंग करना है, आपको कंडीशन वर्डिंग करना है, आपको कॉपी करना है, आपको पेस्ट करना है, फिल्टर लगाना है, एनीथिंग फीचर अप्लाई करना है, नीड टू सिलेक्शन। office में क्या होता है कि बड़े बड़े data को सिलेक्ट करने में थोड़ी सी मुश्किल होती है, तो हम लोग मैनुअल सिलेक्शन करके अपनी टाइम को किल करते हैं। तो पहली क्लास में बताएंगे कि आप बड़े बड़े data को सिंपली कैसे सेलेक्ट कर सके, ईजिली कैसे सेलेक्ट कर सके, जिसमें आपको कम टाइम हो और कम इरिटेट हो। जैसे आपके सामने data दिख रहा है तो जनरली आपको माउस से सिलेक्ट करना है तो क्लिक करते हुए आप नीचे की तरफ आएंगे, आपका data सिलेक्ट हो जाएगा। जब माउस से सिलेक्ट कर ही रहे हैं तो क्लिक करते हुए नीचे की तरफ आने की ज़रूरत क्यों है? आप पहले स्टार्टिंग पे क्लिक करें और शिफ्ट पे प्रेस करते हुए लास्ट में क्लिक करें, आपका पूरा data क्लियर होगा। या लास्ट पे क्लिक करें, शिफ्ट के साथ सबसे ऊपर क्लिक कर दें, ठीक है। जैसे कि आप अगर यहाँ पे कर्सर रखे हुए हो और फिर नीचे कर्सर रहते हो तो कर्सर जंप होके आता है, लेकिन यही आप शिफ्ट के साथ क्लिक करते हो तो कर्सर जंप नहीं होता है, सिलेक्शन बनते हुए नीचे की तरफ जहाँ क्लिक करते हो वहाँ तक आता है। तो सेम फीचर यहाँ भी है कि बड़े बड़े data है, जैसे मान लीजिए बहुत बड़े बड़े data है आपको सर, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। उस समय क्या होता है कि सिलेक्शन करते हुए नीचे आना मुश्किल होता है, इसको सिलेक्ट करते हुए नीचे आना, इस तरह से आना थोड़ा सा मुश्किल होता है, समझ रहे हैं ना सर? तो उस केस में आप एंडिंग, एंडिंग या स्टार्टिंग पे क्लिक करें और सबसे ऊपर चले जाएं और फिर आप इसको सेलेक्ट कर लें, हो गया, आपका data सिलेक्ट हो गया। कोई डाउट इसमें? हाँ, शिफ्ट दबा, दबा के क्लिक करना हो। उसके बाद हम बात करते हैं फिर एंडिंग या एंड पे या स्टार्ट पे, दोनों में से कोई एक। ठीक है?
अब नेक्स्ट आता है कि अगर आपको कीबोर्ड सेलेक्ट करना हो तो कैसे करेंगे, तो हम लोग क्या करते हैं, शिफ्ट प्रेस करते हुए और एरो की को यूज करते हैं, ले-, लेफ्ट डाउन अप, और सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरह से। एरो की प्रेस करके रखते हैं या वन बाय वन करते हैं। तो इसमें थोड़ा सा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो यहाँ आप कर सकते हैं control A, control A it means select all. लेकिन वन टाइम कीजिएगा, अगर आपने इसको दो बार किया तो पूरी शीट सेलेक्ट हो जाएगी, ठीक है। वन टाइम कीजिएगा, अगर आपने दो बार एक टाइप आपने दो बार प्रेस कर दिया ए को तो पूरी शीट सेलेक्ट हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब इसमें एक चीज, आज जो कंट्रोल ए करते हैं तो इसमें दो प्रॉब्लम होती है। पहली प्रॉब्लम कि आपका रो एंड कॉलम अगर कोई ब्लैंक है, रो एंड कॉलम कोई ब्लैंक है तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। जैसे यहाँ पे देखिए, अगर मान लीजिए कि यहाँ पे अगर पूरी की पूरी रो ब्लैंक है तो आपका सिलेक्शन ऊपर में होगा, नीचे में ना होगा, ठीक है। आपका सिलेक्शन ऊपर में होगा, नीचे में नहीं होगा। लेकिन पूरी की पूरी रो अगर ब्लैंक है तो अगर बीच में कोई data है तो फिर सिलेक्ट हो जाएगा। ये कंटिन्यूअस को फॉलो करता है, ठीक है। अब इसमें अगला ऑप्शन आता है, अगर इसी तरह से कॉलम ब्लैंक है पूरा का पूरा तो ये कॉलम को पहले से करेगा, नेक्स्ट कॉलम को नहीं करेगा। अब इसमें अगला जो ऑप्शन आता है वो आता है कि अगर इसमें एक पहले अगली प्रॉब्लम होती है कि यहाँ पे अगर इस तरह से कुछ ब्लैंक रखा हुआ है, इस तरह से मतलब कि फालतू का कोई data रखा हुआ है, तो कंट्रोल ए करेंगे तो वो data भी सिलेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आप, हाँ, क्योंकि वो कंटिन्यूस है ना सर, यहाँ इस कॉलम में भी data है, इस कॉलम में भी है, उस कॉलम में भी है। हाँ, बीच में अगर कोई गैप, कोई ब्लैंक रो होता तो फिर नहीं होता, कंटिन्यूस से दिक्कत। तो अब यहाँ पे हम बात करेंगे कर्सर को मूव करने की। जैसे मुझे कर्सर को सबसे लास्ट में लाना है यहाँ पे, तो वन वन करके लाएंगे, उससे अच्छा है कि आप जो है कंट्रोल के साथ डाउन एरो प्रेस कर लीजिए। कंट्रोल के साथ डाउन एरो प्रेस करेंगे तो कर्सर डायरेक्ट नीचे आ जाएगा।
ठीक है, एंड पॉइंट पे, ये ऐसे राइट में भी, लेफ्ट में, अप में भी, तो चारों तरफ से मूव हो जाएगा आपको। इसका मतलब क्या हुआ कि एक कंटिन्यूअस जो सीरीज सीरीज को करता है, जैसे कि आपका ये फिल सीरीज है ना, तो जहाँ तक आपका data खत्म होता है वहाँ पहुँचेगा। जैसे अब यहाँ ब्लैंक पे किया तो जहाँ पे ब्लैंक खत्म होगा वहाँ पहुँचेगा। वैसे बीच में मान लीजिए मैंने यहाँ वन कर दिया, अब मैं यहाँ से अगर मैं कंट्रोल डाउन करता हूँ तो सीधे वन पे जाके रुकेगा, ठीक है। तो ब्लैंक को ब्लैंक को स्किप करता है या फिर फिल को स्किप करता है, ठीक है। तो इसी को आप कंट्रोल के साथ अगर शिफ्ट प्रेस कर देते हैं तो अगर मैं एक बार एरो की प्रेस करूँगा तो देखिए एक बार में पूरा हमारा कॉलम सेलेक्ट हो गया, डाउन प्रेस किया तो डाउन सेलेक्ट हो गया। तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ आप right arrow down arrow press करेंगे तो data आपका हेडिंग के अकॉर्डिंग सिलेक्ट होगा। लेकिन इसमें भी दिक्कत है, जैसे data में अगर ब्लैंक हुआ आपका तो क्या होगा, यहाँ ब्लैंक है, यहाँ ब्लैंक है, तब तो आप सिलेक्ट करेंगे तो दिक्कत होगा ना क्या। तो इसमें जो है आपको जो है सबसे लास्ट पे आना है, लास्ट पे, और कंट्रोल शिफ्ट होम प्रेस कर दीजिए, सिलेक्ट हो जाएगा। होम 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 की होता है। अगर आप स्टार्टिंग में कंट्रोल शिफ्ट और एंड की प्रेस कर देते हैं तो आपका यूज्ड सेल सेलेक्ट हो जाता है, ठीक है। इसलिए आप ऐसा ना करें। अब दूसरी चीज़ है कि आपको बहुत बड़ा data है, मान लीजिए बहुत बड़ा data है आपका, अब मुझे सबसे लास्ट में जाना है, बहुत बड़ा data है, लास्ट में जाना है। तो अगर आपको कोई कोई कॉलम आइडेंटिफाई कर रखे हो कि हर कॉलम में data है तो कंट्रोल के साथ पेज डाउन कर लें, लेकिन ऐसा कोई फिक्स नहीं है, हर कॉलम में कहीं ना कहीं ब्लैंक है, तो वन बाय वन इस तरह से जाओगे तो काफ़ी टाइम लगेगा आपको, लग रहा है ना सर टाइम। तो ऊपर आपको एड्रेस बॉक्स दिख रहा है, इसमें आपका data मान लीजिए बिलो फिफ्टी थाउजेंड है, यहाँ पे एक बड़ा सा अमाउंट डाल दीजिए, सिक्सटी फाइव थाउजेंड, टेन लाख, फाइव लाख, ऐसे डाल दीजिए, ठीक है। और एंटर प्रेस कीजिए, आपका जो है सबसे नीचे उस जगह पे कर्सर चला जाएगा। अब यहाँ से कंट्रोल शिफ्ट के साथ हम कंट्रोल सॉरी अप एरो के साथ <coughs> मैं ऊपर आऊँगा और देखिए आ गया। अब यहाँ आने के बाद कंट्रोल शिफ्ट होम करूँगा तो सिलेक्शन हो गया। अब ध्यान रखिएगा, अगर आप कंट्रोल होम नहीं करते, सिर्फ जैसे कि मैं यहाँ बैठा हूँ, अगर मैं यहाँ होम कर दूँ तो वो इसके स्टार्टिंग में आएगा। जैसे मैं यहाँ पर हूँ, अगर मैं यहाँ पे होम करूँ तो इसके सबसे पहले नंबर रो पे आएगा, ठीक है। एंड करूँ, एंड करके जब एंटर प्रेस करूँगा तो सबसे लास्ट में जाएगा, यूज सेल के सबसे लास्ट कॉलम में जाएगा। तो एंड प्रेस करने के बाद एंटर प्रेस करना होगा, ठीक है। लेकिन शिफ्ट दबा देंगे, कंट्रोल, अ, शिफ्ट के साथ होम करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट के साथ, तो सिलेक्शन होगा पूरा, ठीक है सर। तो यहाँ की सिलेक्शन आपको इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। अब आता है मल्टी सेल सिलेक्शन। मतलब कि आ, मुझे क्या है कि, आ, मुझे कुछ कुछ सेल सेलेक्ट करना है, तो अपने कीबोर्ड का कंट्रोल की प्रेस करें और जहाँ मर्जी वहाँ पे क्लिक करते चले जाएं, ठीक है। तो जहाँ जहाँ आप क्लिक करेंगे आपका सिलेक्शन वहीं पे होगा, राइट। बट ध्यान रखिएगा कि ये सिलेक्शन कॉपी के लिए मत कीजिएगा, क्योंकि इस पर कॉपी करेंगे तो कॉपी नहीं होगा। अगर आपको मल्टीपल कॉपी करना है तो एक रूल को फॉलो करना है। जैसे हमने ऊपर में इस तरह के सिलेक्शन कर ली, तो मैं इसको ईजिली कॉपी कर सकता हूँ, ओके। कंट्रोल सी, हाँ, करने के बाद आपको कंट्रोल प्रेस करना है और सेम रो में सेलेक्ट करना है। रो ऊपर नीचे होने चाहिए सर। अगर रो ऊपर नीचे भी होता है, जैसे मान लीजिए हमने ए वन को सिलेक्ट किया और यहाँ ए फाइव को किया, तो दूसरे कॉलम में अगर करना है तो यहाँ भी ए वन और ए फाइव को करना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं है कि ऊपर इसको ए वन को कर लिया और यहाँ पर आपने ए फाइव को कर लिया और यहाँ पे आपने कर लिया सी वन को, ऐसा कीजिएगा तो कॉपी नहीं होगा, ठीक है ना। तो पूरा सीक्वेंस को मेंटेन करेंगे तब जाके कॉपी होता है, ठीक है। सेम सीट के लिए भी होता है। जैसे आपके पास तीन चार पाँच छः सीट है, तो मान लीजिए मैंने यहाँ एक पे मान लीजिए मुझे टाइप करना है और सेम चीज़ सब पे टाइप करना है, तो शिफ्ट के साथ सबसे लास्ट में क्लिक कीजिए तो पूरा सीट सेलेक्ट हो गया। अब जो भी हम काम करेंगे पूरे सीट पे काम होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे टुडे लिखा, एंटर मारा और यहाँ पे डेट लिखा, तो यहाँ, यहाँ भी है, यहाँ भी है, आ गया सर। और कंट्रोल के साथ करेंगे तो जिस जिस क्लिक पे, जिस सीट पे क्लिक करेंगे वही सीट आपका सिलेक्शन में आएगा और जब हम यहाँ पे कुछ टाइप करेंगे तो उसी सीट के ऊपर टाइप होगा। ठीक है, ठीक है, सीट फोर में नहीं है, सीट फाइव कर सकते हैं। ठीक है, ये थी सिलेक्शन मेथड कि आप data को कैसे सिलेक्ट करेंगे Excel के अंदर में। ओके, अब हम बात करते हैं Excel help की। जैसे मान लीजिए इन फ्यूचर में अगर आपको कोई चीज़ मुझसे पूछना है, देखो कोई चीज़ पे फंस गया तो किसी को पूछने से अच्छा या गूगल पे जाने से अच्छा आप यहीं पे जैसे मान लीजिए कंडीशन फॉर्मेटिंग आप भूल रहे हो तो कंडीशन फॉर्मेटिंग पे कर्सर रखोगे तो यहाँ पे उसका help दिख जाएगा। अब यहाँ टेल मी मोर पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ देखेंगे आप Excel help के अंदर कंडीशन फॉर्मेटिंग की पूरी डिटेल आ गई। आप ऐसे यहाँ सर्च भी कर सकते हो, एफ वन प्रेस करेंगे तो आपका help आ जाता है। अब यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो। जैसे कि मुझे मान लीजिए लिमिटेशन का लिस्ट चाहिए कि किस फीचर के क्या लिमिट्स हैं, तो यहाँ आप लिमिट्स को कीजिएगा सेलेक्ट और फिर यहाँ पे देखिएगा कि सर्च आ गया, Excel स्पेसिफिकेशन में हम चले जाएंगे। यहाँ Excel के लिमिट्स है, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है सर, सो सर्च करके। सेम उसी तरह से शॉर्टकट, शॉर्टकट की लिस्ट है, एंटर मारते हैं, यहाँ देखेंगे Excel शॉर्टकट आ गया पूरी लिस्ट, तो इसको भी एक बार पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि जनरली हम लोग क्या करते हैं, जनरली हम लोग जो है कुछ प्रॉब्लम होती है तो हम लोग गूगल पे जाते हैं ना, क्या सर, बट गूगल पे जो information आपको मिलती है वो हंड्रेड परसेंट नहीं होती। उसके अंदर जो है हम जैसे आप जैसे लोगों का आर्टिकल और उनकी वेबसाइट को वो ढूंढ के उसमें ढूंढ के देता है, तो हंड्रेड परसेंट प्रूफ तो होता नहीं क्या। तो आप देखेंगे कई केसेस में आपको जो गलत रिजल्ट मिलता है, तो गलत रिजल्ट मिलने के कारण भी यही होता है।
राइट सर। तो अभी आपको तीन चीज़ें करनी है। <clears throat> पहली चीज़ें करनी है आपको कि आपको लिमिटेशन को पढ़ना है, दूसरी चीज़ें करनी है लिमिट आपको जो है शॉर्टकट को पढ़ना है, और तीसरा।